जय नमस्ते, जय माता दी और जय भारत। और देखते हैं कि ट्वेंटी ऑफ मार्च की एनर्जी कैसी रहने वाली है, हमें क्या पता होना चाहिए, हमें क्या करना है, क्या नहीं करना है ट्वेंटी ऑफ मार्च को। ओके, सो पहला कार्ड जो है वो आ चुका है और let's see what is the second card. Twenty of March, Radhe Krishna, twentieth of March. Okay, wow, <laughs> card ने बहुत अच्छा जंप किया। ओके, सो अगर हो सके तो वीडियो और लोगों तक पहुंचाइए ज़रूर, बिकॉज उनको भी हेल्प करेंगे ये वीडियोस। और ट्वेंटी ऑफ मार्च, यहाँ पर मुझे सबसे पहले मून की एनर्जी दिखाई दे रही है और अगर मून की एनर्जी आप देखें तो दो वुल्फ और डॉग हैं जो हाउल कर रहे हैं। एक बहुत बड़ा मून आपको यहाँ पे दिखाई देगा एंड अर्थ पानी के अंदर कोई डूब रही है, बट वो एक्चुअली में शी इज़ नॉट डेड, ना ऐसा है कि वो अपने आप को आगे या ऊपर नहीं ले जा सकती है। You can't see her foot, तो आपको पता नहीं if she is a mermaid and क्योंकि आप उसको पूरा ऐसे बंधे हुए देख रहे हो बट आप उसके फुट नहीं देख सकते हो अभी भी, तो she can be just a mermaid, right. And यहाँ पर पानी से वो uh, जो एनर्जी है, मून की एनर्जी जो है उसके साथ कनेक्ट कर रही है and there is a connection that is being build up there. अब ये जो एनर्जी है एटीन की, ये ILLUSION और INTUITION दोनों की एनर्जी होती है और मून की। और ऑलरेडी नाइनटीन में कार्ड्स ने इंडिकेट किया है दैट ऐसा नहीं है कि अगर प्यार है तो यू नो अगर लाइट है तो अंधेरा नहीं होगा, इल्यूजन्स होंगी और इल्यूजन्स जो हैं हो सकता है नाइनटीन से क्रिएट होना शुरू हो और ट्वेंटियथ में भी आपकी INTUITION की बात आपने ज़रूर सुननी है, आपने INTUITION की आवाज़ ज़रूर सुननी है, क्योंकि इल्यूजन्स हो सकती हैं। जो जैसा दिखेगा ज़रूरी नहीं है वो वैसा हो, और जो जैसा हो ज़रूरी नहीं है वो वैसा दिखे। तो थोड़ा सा अपने आप को क्लियर रखना, अपने थॉट्स को क्लियर रखना, अपने INTUITION को सुनना और चीज़ों पे रिफ्लेक्ट करना, चीज़ों को क्लियरली देखने की कोशिश करना, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है। मून साइकिल मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि ट्वेंटियथ को मून साइकिल जो है वो कहाँ होगी या क्या होगा, बट ये ज़रूर डेफिनेटली बोल सकती हूँ मैं दैट ट्वेंटियथ को जो भी मून होगा वो आपकी इमोशंस पे बहुत स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट करने वाला है। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डिसीजंस या बड़े डिसीजंस नहीं लेने हैं और अपने आप को इमोशनली बैलेंस रखने की कोशिश जो है वो आपने ज़रूर करनी है। हार्मोनल बैलेंस या हार्मोनल हेल्थ की आपने अपना ध्यान रखना है। हेडेक्स हो सकती हैं, थोड़ा सा अनक्लियर या थोड़ा सा डिप्रेस्ड या थोड़ा सा हार्ट सिंकिंग जो है वो लग सकता है, but that is all going to happen because emotions इस तरह के होंगे उस वक्त या मून की एनर्जी इस तरह की होगी कि वो आपको एक तरह से इम्पैक्ट करेगी उस तरह से। तो आपका अफर्मेशन क्या है इस दिन के लिए? आपका अफर्मेशन जो है बीस तारीख के लिए होने वाला है, मैं सेफ हूँ और मैं अनकॉन्शियस नोइंग के नए लेवल्स तक पहुँच रही हूँ और मैं यूनिवर्स की विल को पूरी तरह से Surrender करती हूँ। तो जो भी यूनिवर्स की विल है, जो भी यूनिवर्स आपके लिए चाहता है, Surrender एनर्जी बेसिकली आपको जानना है कि आप एक्चुअली डिवाइन के या जो सबकॉन्शियस सबकॉन्शियस वर्ल्ड है या जो एक्चुअली डायमेंशंस हैं उन पे आप नए लेवल्स तक पहुँच रही हैं। आपको विश्वास रखना है कि आप सेफ हैं और कम्प्लीटली जो भी यूनिवर्स आपके लिए लेकर आ रहा है उसके लिए आपने कम्प्लीटली अपने आप को Surrender कर देना है, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। वो Surrender आपको बहुत हेल्प करने वाला है।
आपका मैसेज क्या है और मैसेज है यहाँ पर वेल्थ, बहुत ब्यूटीफुल कार्ड है और, अ, नंबर 34 है। आप पेंटिकल यहाँ पर देख सकते हो, कॉइन्स यहाँ पर देख सकते हो और बहुत सारी बेल और बहुत सारे पत्ते जो हैं वो आपको दिखाई देंगे। सो ये कार्ड इंडिकेट करता है कि जो वेल्थ है वो अबंडेंस भी होती है, सक्सेस भी होती है, अचीवमेंट भी होती है गोल कर, गोल अपना अचीव करने की, और ये टेंजिबल रिजल्ट्स जो है वो लेकर आ सकती है, जैसे मनी, पोजेशंस। बट ये ज़रूर ध्यान रखना है कि, अम, अम, ये इमोशनल सेटिस्फेक्शन भी हो सकती है और ये रिमाइंडर भी हो सकता है कि सब कुछ जो है अटेन किया जा सकता है, लेकिन वेल्थ का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वेल्थ को शेयर करना, चाहे मनी हो, टाइम हो या कुछ भी वैल्यू का हो। शेयरिंग जो है वो डेफिनेटली आपके लिए, अ, कुछ नया लेकर आती है और बेटर वेल्थ का फ्लो लेकर आती है। तो आपने इस महीने, इस, इस दिन 20 तारीख को ध्यान रखना है कि एक अपने इमोशंस भी अगर जैसे भी फ्लो कर रहे हैं उनको शेयर करना है। अगर आप एक्सप्रेस करेंगे, आप, न, हाई इमोशनल एनर्जी या डिप्रेस्ड एनर्जी में नहीं जाएंगे, आप बैलेंस्ड फील करेंगे। दूसरा, अगर आपका मनी है उसको अगर आप किस तरह शेयर करेंगे तो वो भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, दुनिया के लिए हेल्पफुल रहेगा। किसी को, उम, कुछ खाने के लिए दे दीजिए, अ, किसी बर्ड्स को ही कुछ डाल दीजिए, किसी एनिमल को, डॉग को कुछ फीड कर दीजिए, वो अच्छा रहेगा। किसी तरह का मनी गेन जो है, अ, जो पहले ILLUSION लग रहा था, अनक्लैरिटी था, हो नहीं रहा था, वो भी आपकी तरफ आ सकता है। किसी तरह से मनी रिलेटेड कोई पॉजिटिव मैसेज आपकी तरफ आ सकता है। बट क्योंकि दिन ऐसा है जहां पर ILLUSION और रियलिटी के बीच में थोड़ा सा ही डिफरेंस होगा, तो ध्यान जरूर रखना है कि, अम, इस टाइम पे मनी से रिलेटेड कोई फ्रॉड भी हो सकता है। कोई आपको बोल सकता है कि ये स्कीम में पैसे लगाओ, इतने आपको मिल जाएंगे और, अम, आप लगा दो और फिर सब चले जाएं, तो वो भी थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है। तो मनी से रिलेटेड एनर्जीज हैं और मनी से रिलेटेड ILLUSION भी है, तो दोनों चीज़ों का ध्यान रखना है। अ, अपनी INTUITION की सुननी है और ILLUSION में नहीं जाना है। और अगर हो सके वीडियो अगर आपके साथ, अ, रिलेट करे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। हाँ, एक और चीज़ जो मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है, that is क्योंकि मैंने मून की एनर्जी जो है वर्ल्ड में और इंडिया के लिए भी स्पेसिफिकली देखी है, तो आज का दिन ऐसा हो सकता है कि मनी से रिलेटेड कोई बड़ा डिसीजन जो है वर्ल्ड लेवल पे या इंडिया लेवल पे हो, या, अ, पहले कोई मनी से रिलेटेड ILLUSION या अनक्लैरिटी जो है क्रिएट की गई हो और उससे रिलेटेड सच्चाई जो है वो धीरे-धीरे सामने आए, तो कुछ ना कुछ चीज़ें जो है अनक्लैरिटी से क्लैरिटी की तरफ और क्लैरिटी से अनक्लैरिटी की तरफ ज़रूर जाएंगी। सो let's see क्या होता है और, अ, बात करते हैं 21 तारीख की।